Welcome to GK facts. स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल GK FACTS में। जानेंगे इस वीडियो में 25 महत्वपूर्ण प्रश्न को जो कि आपके सभी एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट है। और ये जो 25 महत्वपूर्ण प्रश्न है ये वन लाइनर के रूप में है, तो आप हर क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा क्योंकि मैं आपको हर क्वेश्चन को डिटेल से समझाऊंगा। इस वीडियो की PDF File का जो लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप उस लिंक पर क्लिक करके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। अच्छा, आप इन ट्वेंटी महत्वपूर्ण प्रश्नों में कितना स्कोर करते हैं वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं आज का सबसे फर्स्ट क्वेश्चन। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है कि मयूर सिंहासन जो था उसका निर्माण करने वाला मुख्य कलाकार कौन था? बताइए, जो मयूर सिंहासन था इसका निर्माण करने वाला मुख्य कलाकार कौन था? तो कौन था इसका? तो वो था बेबादल खां। कौन था? बेबादल खां। इसने जो है मयूर सिंहासन का निर्माण करने वाला ये मुख्य कलाकार था। अब देखिए मयूर सिंहासन के इस क्वेश्चन को कराने का उद्देश्य है, मैं आपको मयूर सिंहासन के बारे में बताना चाहता हूं। देखिए मयूर सिंहासन के बारे में ध्यान से सुनिएगा। मयूर सिंहासन जो है ये मुगल बादशाह शाहजहां ने बनवाया था। क्लियर है, पहला पॉइंट यही पूछा जाता है, किसने बनवाया? शाहजहां ने बनाया। इसको किस अन्य नाम से जाना जाता है? इसे तख्त ए ताउस भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तख्त ए ताउस भी इसको कहा जाता है। देखिए ये सबसे पहले आगरा के किला में रखा गया था, उसके बाद इसे दिल्ली के लाल किला में लाया गया था। क्लियर है। अच्छा, इसको मयूर सिंहासन इसका नाम क्यों पड़ा था? बताइए, इसका नाम जो है वो मयूर सिंहासन क्यों पड़ा? देखिए इसका नाम मयूर सिंहासन इसलिए पड़ा, आप इमेज में देखिए ये था मयूर सिंहासन, ठीक है। और इसका नाम इसलिए मयूर सिंहासन पड़ा था क्योंकि इसमें ये जो दो मोर बने हुए ना इसके लिए, ठीक है, इसमें जो ये मोर बनाए हुए थे नाचते हुए मोर दिखाए गए हैं और बहुत ही खूबसूरत ये मयूर सिंहासन है, इसीलिए इसका नाम मयूर सिंहासन पड़ा था। क्लियर है। इसको लूटा किसने था? इसको जो लेकर कौन गया था यहाँ से? इसको सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह का आक्रमण हुआ था। किसका? नादिर शाह का आक्रमण हुआ था और वो इसको जो है अपने पास लेके चला गया था। क्लियर है। साथ में कोहिनूर हीरा जो था उसे भी वो लेकर गया था। क्लियर है। तो याद रखिएगा बेबादल खां जो था इसका मुख्य कलाकार था, शाहजहां ने इसको बनवाया था, आगरा में पहले रखा गया, उसके बाद दिल्ली से लाल किला लाया गया। मयूर सिंहासन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें दो म, म, जो मोर हैं वो नाचते हुए बनाए गए हैं, ठीक है। साथ में इसको सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह लूट कर ले गया था। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहला क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना कब हुई थी? बताइए, जो सबसे पहला क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक था उसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो सत्रह सौ पिछहत्तर में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ पिछहत्तर में हुई थी, माफ कीजिएगा उन्नीस सौ पिछहत्तर में हुई थी। अब पॉइंट्स को समझिए, ध्यान से सुनिएगा। देखिए जब इस बैंक की स्थापना करी गई थी, यानी कि क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना हुई थी, उस ये जो था दो अक्टूबर, कब? दो अक्टूबर, पूरी डेट याद रखिएगा, ठीक है। कब हुई थी? दो अक्टूबर को हुई थी उन्नीस सौ पचहत्तर में, ठीक है। इसकी शुरुआत देश में पहला क्षेत्रीय बैंक के जिसका इसका नाम रखा गया था, क्या रखा गया था? क्षेत्रीय बैंक इसका नाम रखा गया था। उस समय जो इसमें अधिकृत पूंजी थी वो पांच करोड़ रुपए थी। कितनी थी? पांच करोड़ रुपए थी। क्वेश्चन यहीं से पूछेगा कितनी अधिकृत पूंजी रखी गई थी उस समय इस बैंक में, जो है कितनी प्राथमिक बैंक से हुआ दो था, इसमें अधिकृत पूंजी कितनी थी? पांच करोड़ रुपए थी। लेकिन जब दो अक्टूबर उन्नीस सौ छिहत्तर को, कब? दो अक्टूबर उन्नीस सौ छिहत्तर की अगर बात करें तो उन्नीस सौ छिहत्तर में पांच करोड़ क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की शुरुआत हुई थी। कब हुई थी? पांच क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की शुरुआत कर दी गई और जो अधिकृत पूंजी थी वो सौ करोड़ की हो गई थी। अब अब कितनी हो गई? सौ करोड़ की हो गई थी। तो याद रखिएगा उन्नीस सौ पचहत्तर में पहला बैंक की स्थापना हुई थी जब इसकी पूंजी जो थी वो पांच करोड़ रुपए थी, लेकिन जब उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ तो इसकी पूंजी पांच क्षेत्रीय बैंक और खोले गए और पूंजी जो हो गई वो कितनी हो गई? सौ करोड़ रुपए हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पूंजी निर्माण का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत क्या होता है? बताइए क्या होता है? तो जो घरेलू बचत होता है वो सबसे महत्वपूर्ण जो है स्रोत है भारत में पूंजी निर्माण का। ठीक है, याद रखिएगा हाउस होल्ड सेविंग्स जो होता है वो सबसे महत्वपूर्ण जो है स्रोत होता है पूंजी निर्माण का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूरी के साथ स्थान परिवर्तन क्या कहलाता है? बताइए दूरी के साथ स्थान का परिवर्तन क्या कहलाता है? बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और इससे काफी अलग अलग तरीके क्वेश्चन बन के निकलते हैं। देखिए सिंपल सा आंसर है विस्थापन। क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट, यानी कि विस्थापन। अब ध्यान से समझिएगा विस्थापन क्या होता है। अगर आप विस्थापन समझ गए, डेफिनेशन जो मैं आपको समझाऊंगा अगर आप वो समझ गए तो याद रखिएगा क्वेश्चन कितना भी घुमा के दे आप उस क्वेश्चन को सही कर कराएंगे। अच्छा, विस्थापन यानी कि विस्थापन डिस्प्लेसमेंट होता क्या है आखिर में? देखिए ये सबसे पहले पूछा जाता है ये कौन सी राशि है, तो ये सदिश राशि होती है। कौन सी? सदिश राशि होती है। क्लियर है। विस्थापन क्या होता है? जब कोई वस्तु एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक किसी भी पथ से होती हुई गति करती है तो उसे विस्थापन का विस्थापन कहते हैं। क्लियर है। और उन दोनों बिंदुओं के मध्य की न्यूनतम जो दूरी होगी ना वो विस्थापन की दिशा रेखा होती है। क्लियर है। देखिए होता क्या है, एक मान लीजिए आप इस पर चल रहे हैं, ठीक है, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ठीक है। अब आपने क्या करा, इस ए से लेकर बी तक की दूरी तय करी, ठीक है। आपने क्या करा, इस ए से लेकर बी तक की दूरी को तय करा, लेकिन इन दोनों के जो बीच में चली गई दूरी है, यानी कि जो इनका मध्य बिंदु है, ठीक है, याद रखिएगा जो इनका जो दो बिंदुओं के बीच की जो मध्य न्यूनतम दूरी होती है ना वो कहलाती है विस्थापन। क्या कहलाती है? विस्थापन कहलाती है। अब चाहे आप दूरी को ऐसे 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 चल लो, चाहे ऐसे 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 कुछ कैसे भी चल लो, लेकिन आपका जो दोनों का मध्य बिंदु होगा वो बीच का सेंटर पॉइंट ही होता है। क्लियर है। दैट इज कॉल्ड क्या कहलाता है? डिस्प्लेसमेंट। क्या कहलाता है? डिस्प्लेसमेंट कहलाता है। आई होप आप समझ गए होंगे। अब देखिए यहां से क्वेश्चन कितने तरीके के बन के निकलते हैं। पूछा जाता है एग्जाम में कि ये बताइए दूरी और विस्थापन में क्या फर्क होता है, यानी कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में क्या जो है फर्क होता है। देखिए दूरी जो होती है ना, दूरी जो होती है, विस्थापन एक सदिश राशि है जबकि दूरी एक अदिश राशि है। याद रखिएगा पहला पॉइंट यही हो जाता है, ठीक है। वस्तु का विस्थापन धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य हो सकता है, ठीक है, यानी कि प्लस माइनस जीरो हो सकता है। लेकिन दूरी क्या होती है बताइए, दूरी दूरी का नहीं होता है। क्लियर है, याद रखिएगा दूरी सदैव क्या होती है, ये धनात्मक होती है। याद रखिएगा दूरी क्या होती है, धनात्मक धनात्मक होती है, यानी कि ये हमेशा धनात्मक में चलती है। क्लियर है, यानी कि प्लस में चलती है। लेकिन जो विस्थापन होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है, ये तीनों में काम कर सकता है। ये प्लस भी हो सकता है, ये माइनस भी हो सकता है, ये जीरो भी हो सकता है। क्लियर है। साथ में दूरी हमेशा धनात्मक होती है, मैंने अभी आपको समझा दिया। क्लियर है।
समझ गए आप लोग, है ना। विस्थापन तो शून्य होगा, परंतु उसके द्वारा जो दूरी, वो जो है दूरी हमेशा जो होती है वो क्या होती है, धनात्मक होती है। याद रखिए क्योंकि क्वेश्चन इसी तरीके से बनकर हमेशा निकलता है। क्लियर है, I hope आप समझ गए होंगे जो भी मैंने आपको अभी समझाया है इसके बारे में। तो डिस्प्लेसमेंट इसका बिल्कुल आंसर जो है, यानी कि दूरी के साथ स्थान परिवर्तन क्या कहलाता है, डिस्प्लेसमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त के प्रभाव को रोकने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? बताइए, जो रक्त का प्रभाव होता है इसे रोकने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसमें जो है फेरिक क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। किसका? फेरिक क्लोराइड जो होता है उसका प्रयोग किया जाता है रक्त के प्रभाव को रोकने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालाजार बीमारी किस मक्खी से फैलती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और चेंज क्वेश्चन जो है बदल बदल कर आता रहता है। काला कालाजार बीमारी किस मक्खी से फैलती है? तो ये जो फैलती है वो बालू मक्खी से फैलती है। किससे फैलती है? बालू मक्खी से फैलती है। अब ये बालू मक्खी क्या होती है? देखिए ये परिजीव यानी कि ये जो मक्खी होती है, ये जो अपना ज्यादातर जीवन होती है ना, ये मनुष्य के शरीर में रहकर ही बिताती है। किसमें? मनुष्य के शरीर में रहकर ही अपना जीवन को बिताती है। क्लियर है। और इसी से जो होता है वो बीमारी उत्पन्न हो जाती है। अब ये जो मक्खियां होती है ना, ये जो बालू मक्खी होती है, ये कम रोशनी वाली और नम जगहों पर, जैसे कि बात करें मिट्टी की दीवारें हो गई, जो दरारें पड़ जाती है उनमें हो गई, चूहों के बिलों में तथा नम मिट्टी में रहती है हमेशा। क्लियर है। और ज़्यादातर अगर ये किसी व्यक्ति को व्यक्ति को होती है तो उसके शरीर में ज़्यादातर अपना जीवन को बिता देती है। क्लियर है। तो याद रखिएगा काला कालाजार बीमारी किस मक्खी से होती है? बालू मक्खी से फैलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टमाटर का कौन सा भाग खाया जाता है? बताइए, टमाटर का ऐसा कौन सा भाग है जो कि खाया जाता है? टमाटर का कौन सा भाग है? ऐसे क्वेश्चन काफ़ी आते हैं कि भिंडी का कौन सा भाग खाया जाता है, केले का कौन सा भाग खाया जाता है, आम का कौन सा खाया जाता है, है ना। तो अभी आंसर क्वेश्चन है टमाटर का, तो टमाटर का कौन सा? फल भित्ति। फल भित्ति जो भाग होता है टमाटर में, वो टमाटर का वही भाग खाया जाता है। क्लियर है। देखिए इंपॉर्टेंस काफ़ी बार पूछा जाता है, जैसे कि आम का पूछ लेता है कि बताइए आम का कौन सा भाग खाया जाता है, तो आम का कौन सा भाग खाया जाता है? तो मध्य फल भित्ति जो होता है ना, वो आम का खाया जाता है। ठीक है, मध्य फल भित्ति भाग को खाया जाता है। क्लियर है। लीची का बात करूं तो लीची का मांसल एरिल, मांसल एरिल वाला जो भाग होता है उसको खाया जाता है। केला, केले का काफी बार पूछा जाता है, केला जो होता है वो मध्य और अंत का जो फल भित्ति वाला भाग होता है उसको खाया जाता है। क्लियर है। और इसी तरीके से अंगूर का भी जो फल भित्ति और पैलेसेटा, पैलेसेटा वाला जो भाग होता है उसको खाया जाता है। याद रखिएगा, पूछा जाता है काफी बार ये एग्जाम में। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का, पृथ्वी पर डायनासोर कौन से युग में थे? बताइए, पृथ्वी में जो डायनासोर थे वो कौन से युग में थे? तो ये मैसीजो मैसोजोइक जो मैसोजोइक युग था उसमें थे। उसमें मैसोजोइक युग में थे। अब देखिए ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन चेंज कर कर आता है। देखिए पृथ्वी पर डायनासोर का जो युग है वो मैसोजोइक युग से माना जाता है। इनके अंत की बात करें तो देखिए अंत की कहानी जो है वो बहुत ही अलग अलग तरीके से है। कुछों का कहना होता है कि एक घटना हुई थी, ठीक है, पृथ्वी के अंदर आज से करीबन करोड़ों सालों साल पहले, मिलियन मिलियन साल पहले जो है घटना हुई थी, ठीक है, जिसमें जो था इन ये लुप्त हो गए थे। क्लियर है। तो काफ़ी बार उन चीज़ों को बोला जाता है। तो अगर देखिए इस बा, इसकी बात करें मैसोजोइक युग की, जिसमें डायनासोर, जिसको डायनासोर युग कहा जाता है, इसमें डायनासोर थे, चाहे वो ज़मीन पर चलने वाले हो या उड़ने वाले हो।
सभी थे, ठीक है। पृथ्वी के इतिहास की बात करें तो ये कम से कम मा, माफ कीजिएगा, डायनासोर, डायनासोर के जो इतिहास की अगर बात करें तो ये पृथ्वी पर आज से करीबन 248 मिलियन साल पहले थे। कितना? 248 मिलियन साल ये पहले थे और पैंसठ मिलियन साल यानी पहले सभी डायनासोर पृथ्वी से लुप्त हो गए थे। आज से पैंसठ मिलियन साल पहले डायनासोर इस पृथ्वी से लुप्त हो गए, ये कहा जाता है। अब देखिए जो ये मैरो मैसोजोइक जो युग है, ठीक है, मैसोजोइक जो युग है ये कहा जाता है, इससे पहले भी एक युग था जिसका नाम था पैलोजोइक। क्या था? पैलोजोइक युग था, ठीक है। अब उसकी पहचान इतनी नहीं है, लेकिन पैसोजोइक युग में डायनासोर को पाया जाता है। इसमें जो पैलोजोइक युग था ना, इसमें डायनासोर से भी खतरनाक जो थे जीव हुआ करते थे, क्लियर है। लेकिन अब बात करें पैसोजोइक युग कब तक था, तो ये आज से अगर मैं बात करूं तो करीबन पच्चीस पॉइंट दो सौ सत्रह करोड़ वर्ष पहले आरंभ हुआ था। कब? पच्चीस पॉइंट दो सौ सत्रह करोड़ पहले, और वहीं छह पॉइंट छह करोड़ वर्ष पहले इसका अंत हो गया। इससे पहला अभी मैंने आपको बताया पैलोजोइक युग था। अच्छा, बात आती है, काफी क्वेश्चन घुमा कर आ जाता है, ये बताइए डायनासोर का जो युग था वो तो पैसोजोइक युग था, लेकिन हम जिस युग में जी रहे हैं इसको क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है सीनोजोइक युग। क्या कहा जाता है? सीनोजोइक युग, ठीक है, याद रखिएगा इसको सीनोजोइक कहा जाता है, जिसमें हम लोग आज जी रहे हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा का कार्यकाल छह वर्ष से घटाकर पांच वर्ष के संविधान संशोधन द्वारा किया गया था। तो बताइए किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया था? तो आंसर बहुत ही इसका सिंपल है, आई होप आपको पता होगा, चवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। कब किया गया था? चवालीसवें संविधान संशोधन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये कब हुआ था? ये हुआ था 1976 के अंदर। कब हुआ था? 1976 में हुआ था, जिसमें संपत्ति का अधिकार भी हटाया गया था, ठीक है, संपत्ति का अधिकार को भी हटा दिया गया था। और इसी में जो था लोकसभा का कार्यकाल पहले छह वर्ष था, जिसे घटाकर पांच वर्ष कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में उच्चतम न्यायालय की स्थापना का प्रथम प्रावधान किस अधिनियम के अंतर्गत किया गया था? बताइए किस किसके द्वारा किया गया था? तो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत किया गया था। और कहां खोला गया था? कलकत्ता में, याद रखिएगा, ठीक है, काफी बार पूछा जाता है। तो रेगुलेटिंग एक्ट जो आया था 1773 का, उसमें इसमें जो है भारत में उच्चतम न्यायालय की स्थापना का प्रथम प्रावधान था। क्लियर है। 1773 की बात करें रेगुलेटिंग एक्ट की, तो ईस्ट इंडिया कंपनी की गतिविधियों से संबंधित ये पहला महत्वपूर्ण संसदीय कानून था, ठीक है। और इसका जो उद्देश्य वो यही था कि भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की गतिविधियों को ब्रिटिश सरकार की निगरानी में लाना था। क्या था उद्देश्य इसका? उद्देश्य क्या था? उद्देश्य तो यही था ना कि भारत में जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसकी गतिविधियों को ब्रिटिश सरकार की निगरानी में लाना। तो याद रखिएगा 1773 का ये रेगुलेटिंग एक्ट था, जिसमें जो था उच्चतम न्यायालय की स्थापना करी गई, वो भी कलकत्ता के अंदर। कभी मैं आपको डिटेल से इसके बारे में पूरी डिटेल दे दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैंकिंग क्षेत्र में एनपीए का पूर्ण रूप क्या होता है? काफी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि एनपीए इसका मतलब क्या होता है, पूर्ण रूप। तो सिंपल सा है, इसका जो पूर्ण रूप होता है वो होता है नॉन परफॉर्मिंग एसेट। क्या होता है? Non performing asset. अब देखिए ये होता क्या है नॉन परफॉर्मिंग एसेट? देखिए ये जो होता है ये एक आ, होता क्या है, बैंकों के द्वारा जब ऋण दिया जाता है, ऋण लेने ऋण लेने वाला जो व्यक्ति होता है उसे 90 दिन तक का ब्याज या मूलधन का भुगतान करने में विफल रहता रहता हो तो ये लगाया जाता है। क्लियर है। मान लीजिए किसी व्यक्ति ने बैंक से ऋण लिया यानी कि ब्याज लिया, ठीक है, पैसा लिया, अब उसका जो है ब्याज भी उसको देना है और मूलधन भी देना पड़ता है, है ना, इसी तरीके से होता है। उस पर जिस पर जितना परसेंट का ब्याज बनता है वो भी देना होता है और बाकी का जो मूलधन होता है वो भी। तो अगर वो नब्बे दिन तक इस ना तो ब्याज देता है और ना ही मूलधन, यानी कि ना ही उसको कोई बैंकों को पैसा देता है, तो उस पर नॉन परफॉर्मिंग एसेट एसेट जो है ये लगा दिया जाता है। क्लियर है, याद रखिएगा। आम बात अगर हम आम में बात आम शब्दों में बात करूँ मैं आपसे तो परियो ये वैसी परियोजना होती है जो कि मूल रूप से परिकल्पित अवधि और अपनी सीमा तक नगद प्रभाव नहीं बनाती है। क्लियर है। या आप सिंपल सा याद रखिए कि नब्बे दिन तक आपने किसी से ब्याज लिया और नहीं लिया तो आप पे फिर ये नॉन परफॉर्मिंग जो एसेट है ये लगा दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो आकाशगंगा की दूरी का अनुमान लगाने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है? तो रेडियो आकाशगंगा की जो दूरी है इसका अनुमान लगाने के लिए किस आकाश किसका नियम का उपयोग किया जाता है? तो ये हब्बल के नियम का उपयोग किया जाता है। किसका? हब्बल के नियम का उपयोग किया जाता है। और इसे एक प्रोफेसर थे जिनका नाम था गोरी गिरोमोर। क्या थे? गोरी गिरोमोर। इन्होंने कहा था कि आकाशगंगा की दूरी और आकाश का पता लगाने के लिए हमें जो है यह समझदारी बन बन सकता है कि हमें जो है ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है और इसे हब्बल लो कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्रह्मांड का विस्तार को ही हब्बल लो कहा जाता है। और उन्होंने आकाशगंगा की चमक और हमेशा उसकी दूरी के बारे में पता लगाने की कोशिश ये करते रहते थे और हब्बल नियम के द्वारा ही ये काम होता था। क्लियर है। और आपको पता होगा जो आकाशगंगा है यानी कि जो हमारी गैलेक्सी है ये हर मिनट हर घंटे बढ़ती रहती है। ठीक है, इसका कोई भी अनुमान नहीं है कि कहाँ जाके रुकेगी। क्लियर है। और आज तक पता भी नहीं है कि कितनी बड़ी है। ठीक है, तो क्योंकि एक खोज करने की भी एक सीमा होती है तो वहीं तक ही सीमा रखनी पड़ती है, तो इसलिए इसका पता नहीं है और ये हमेशा बढ़ता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनस्पतियों, जानवरों एवं सूक्ष्म जीवों की अवशेष किस चट्टानों में पाए जाते हैं? बताइए ये किस चट्टानों में पाए जाते हैं? तो ये जो पाए जाते हैं यानी कि जो वनस्पतियों होती हैं, जानवर होते हैं, उनके सूक्ष्म जीव होते हैं, ये जो इनके जो कण मिलते हैं वो अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं। किसमें? अवसादी चट्टानों में। अब ये अवसादी चट्टानें क्या होती हैं? अगर ये चट्टानों के बारे में से भी क्वेश्चन काफी बार निकल कर आता है कि अवसादी चट्टानों में क्या होता है, क्या क्या पाया जाता है। ठीक है, काफी बार पूछा जाता है कि बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, स्लेट, नमक की चट्टान ये कहाँ मिलती हैं? तो ये सब अवसादी चट्टानों से ही पाया जाता है। क्लियर है। अब पूछा जाता है कि अब देखिए अगर आप इनका आंसर जब भी दे सकते हैं जब आपको चट्टान के बारे में पता हो, तो ध्यान से सुनिएगा। ठीक है, इस क्वेश्चन को कराने का उद्देश्य है मैं चट्टान के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। तो अवसादी जो चट्टानें होती हैं ये प्राकृतिक कारकों द्वारा निर्मित होती हैं। किसके भाई? जैसे कि मान लीजिए आपके बगल में कोई आ, मकान खाली है, क्लियर है, मान लीजिए। अब क्या करेंगे आप, उसमें कूड़ा तो फेंकेंगे ना, और धीरे धीरे क्या होता रहेगा, वो जो कूड़ जो वो मकान अभी तक खाली था उसमें धीरे धीरे कूड़ा भरने लग जाएगा, यानी कि वो एक तरीके से उसमें कूड़ा इकट्ठा होने लग जाएगा और एक समय ऐसा आ जाता है जब उसमें पहाड़ टाइप का जमा हो जाता है। क्लियर है। कुछ इसी तरीके से चट्टानों का निर्माण भी होता है। चट्टानें भी कुछ इसी तरीके से होती हैं।
कि प्राकृतिक के कारकों द्वारा जो निर्मित जो छोटे छोटे चट्टान किस स्थान पर जमा हो जाते हैं, ठीक है, मान लीजिए छोटे छोटे कण जमा हो गए, बाद में रासायनिक प्रतिक्रिया होने लग जाती है। भाई अगर कोई चीज हो रही है तो उसमें रासायनिक प्रतिक्रिया यानी प्राकृतिक जो है नेचुरली चीज तो कुछ ना कुछ होगी, तो इन्हीं चट्टानों में क्या होता था, रासायनिक प्रतिक्रिया होने लगी, अन्य कारणों से परत जैसी ठोस रूप में इन्होंने निर्मित हो गए। अब धीरे धीरे इन्होंने ठोस रूप ले लिया, जिससे अवसादी चट्टानें का निर्माण हो गया। तो अवसादी चट्टान जो थी वो इसी तरीके से बनने लगी। चट्टानें ये मान लीजिए इसी तरीके से निर्मित होती हैं। क्लियर है। अवसादी चट्टान में पूछा जाता है क्या क्या पाया जाता है, इसके अंदर बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, स्लेट, कंगोल, मेरठ और नमक की चट्टानें और सोली खरी आदि इन चीजों में इस चट्टान में पाया जाता है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक उदारीकरण का जनक किसे कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आर्थिक उदारीकरण का जनक ये कहा जाता है डॉक्टर मनमोहन सिंह को। किसको? डॉक्टर मनमोहन सिंह को। जी हाँ, हमारे पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह जो है इन्हें आर्थिक उदारीकरण का जनक कहा जाता है। देखिए ये जो ये जो कहानी है नरसिंह राव की, नरसिंह राव सरकार थी 1991 में। कब थी? 1991 में। क्लियर है, 1991 में ये थी। और इस समय स्थिति कुछ इस तरीके से बन रही थी कि वित्तीय आपातकालीन लगाने की स्थिति बन रही थी, यानी कि फाइनेंशियल इमरजेंसी। क्लियर है। तो उस समय जो था नरसिंह राव की सरकार थी और डॉक्टर मनमोहन सिंह जो थे इसमें क्या थे? वित्त सचिव थे, वह वित्त मंत्री थे। क्या थे? वित्त मंत्री थे। ठीक है, उन्होंने ये सिद्धांत दिया कि हमें आर्थिक उदारीकरण इसको अपनाना चाहिए। इसमें क्या होता है? इसमें ये होता है उदा, जो उदारीकरण होता है इसमें आर्थिक सुधार है, जिसका उद्देश्य था कि भारत में व्यापार उद्योग को सभी अनावश्यक नियंत्रणों और प्रतिबंधों से मुक्त करना था। ठीक है, यानी कि लाइसेंस परमिट कोड जो था उसका अंत करना था। ठीक है, अंत का संकेत उसने इनों में दिया गया था। उदारीकरण किसी भी प्रक्रिया की जिसके द्वारा एक राज्य कुछ निजी व्यक्तिगत गतिविधियों पर प्रतिबंध लगाता है। ठीक है, इस तरीके से जो है इन्होंने आर्थिक उदारीकरण इन्होंने उस समय अपनाया और हमारा भारत उस समय से उभरने लगा था। तो याद रखिएगा डॉक्टर मनमोहन सिंह द्वारा इसको लागू किया गया था, जनक कहा जाता है। कृत्रिम हृदय का निर्माता कौन है बताइए? कृत्रिम हृदय यानी कि जो आर्टिफिशियल हार्ट होता है, which is the creator of the artificial heart, तो कृत्रिम हृदय का निर्माता बताइए कौन है? तो ये थे रॉबर्ट जार्विक। कौन थे? रॉबर्ट जार्विक जो थे इन्होंने किया था। लेकिन देखिए इनसे पहले भी इन्होंने जो है निर्मित कर दिया था। ठीक है, इन्होंने निर्मित कर दिया था यानी कि इन्होंने बना दिया था। लेकिन इससे पहले 2 दिसंबर 1982, स्टोरी है 2 दिसंबर की, 2 दिसंबर की स्टोरी ध्यान से सुनिएगा। 2 दिसंबर 1982 को क्या हुआ था, एक प्रोफेशनल थे जिनका नाम था रिटायर्ड डेंटिस्ट बनरी क्लार्क। ठीक है, इकसठ वर्षीय थे, उन्होंने ये रिटायर थे, रिटायर्ड थे। ठीक है, और इन्होंने पहली बार अमेरिका की university of Utah medical centre में प्लास्टिक और एल्युमिनियम से बना कृत्रिम हृदय प्रतिरोपित किया गया था इनके द्वारा। ठीक है, किससे बनाया था इन्होंने? प्लास्टिक और एल्युमिनियम से बनाया था। कृत्रिम का मतलब मैंने आपको बता ही दिया है, आर्टिफिशियल होता है। ठीक है, यानी कि वो चीज जो कि मनुष्य द्वारा बनाई जाती है। क्लियर है, तो प्रतिरोपित किया गया, जबकि इसको बाद में जो जार्विक ने जो है इन्हें इसका जो है इस, इसको बना दिया पूरी तरीके से, मतलब निर्मित कर दिया इन्होंने, ठीक है। उन्होंने केवल बनाया था, मतलब इन्होंने प्रतिरोपित किया था, लेकिन बाद में जब रॉबर्ट अजारविक आए इन्होंने पूरी तरीके से जो है इसको बना ही डाला था। याद रखिएगा ये कुछ इसके बीच में था, दो अक्टूबर उन्नीस अठारह सौ बयासी, उन्नीस सौ बयासी याद रखिएगा। प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा शाहजहां को किसने भेंट किया था? भाई इस क्वेश्चन को आप ध्यान से समझिएगा, ठीक है, मैं आपको बहुत अच्छे से इस क्वेश्चन को समझाऊंगा। देखिए मैं उम्मीद करूंगा मैं आपको अच्छे से समझाऊं। देखिए प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा शाहजहां को किसने भेंट किया था? तो मीर जुमला ने भेंट किया था, ठीक है। मीर जुमला नाम बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है, क्वेश्चन चेंज आते हैं, मैं एक बार फिर आपको बता रहा हूँ। मीर जुमला ने जो है भेंट किया था। अब देखिए कोहिनूर हीरे का कुछ जो इतिहास है वो कुछ इस तरीके से है, इसके ऊपर कहानियां भी हैं काफ़ी, कि ये बोला जाता था कि कोहिनूर हीरा जो है, ये कहानी थी कि कोहिनूर हीरा जब तक किसी महिला पे रहेगा ना तो वो महिला वो जब तक ये उसका लाभ उठा सकता है, कोहिनूर हीरे पे ये कहानी थी, ठीक है। हाँ, अगर ये किसी पुरुष पे गया तो वो उसका विनाशकारी ये बन जाएगा कोहिनूर हीरा। अब देखिए कोहिनूर हीरे का काफी बार अर्थ पूछा जाने लगा है, तो इसका अर्थ क्या होता है? रोशनी का पहाड़। क्या होता है? रोशनी का पहाड़, ठीक है। इस, इस हीरे की चमक से कई सल्तनतों के राजाओं का सूर्य अस्त हो गया है, ठीक है। मतलब कईयों ने अगर इसे कभी, अगर महिलाओं ने अगर इसे अपने हाथ में लिया या उन्होंने इसे पहना है ना, तो उनका उद्धार हुआ है। एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ रानी विक्टोरिया, ठीक है, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी की जो मालकिन थी वो, क्लियर। उन्होंने इसका, उन्होंने जब इसको पहना तो उनका विस्तार ही हुआ। आपने देखा अंग्रेजों ने हमारे साथ कितने 200 सालों तक शासन करके चले गए हमारे पास, ठीक है। देखिए ये हीरा सिर्फ औरतों और संतों के लिए ही भाग्यशाली होगा, ये कहा गया था, क्लियर है। और उस समय लोगों ने इसको ऐसी मतलब कहानी माना, इसको नहीं माना। अब देखिए कोहिनूर हीरा सबसे पहले 12वीं शताब्दी में, कब? 12वीं शताब्दी में जो था ये काकतीय साम्राज्य के पास था। सबसे पहला 12वीं शताब्दी में काकतीय के पास था, जहां वरगाला के एक मंदिर में कोहिनूर हीरा देवताओं को, हिंदू देवताओं की आंखों के तौर पर मंदिर की शोभा बढ़ा रहा था, वहां पे रखा हुआ था। सबसे पहले इसको अलाउद्दीन खिलजी जब आया, अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था मालिक, मालिक काफूर, काफूर, उसने जो है 1310 में इसको वहां से चुरा लिया, ठीक है। 1310 में इसको चुराने के बाद इसको खिलजी को भेंट कर दिया। इसके बाद ये अब ये जो है ये भागता, मतलब ये हर किसी के हाथ में जाता रहता है। देखिए सल्तनत में गया, उसके बाद बाबर ने 1526 में इब्राहिम लोदी को जब सत्ता से हटाया तो बाबर के पास आ गया। फिर बाबर ने, बाबर के बाद हुमायूं ने इसे, हुमायूं के पास आया, हुमायूं ने इसे बाबर हीरा नाम दिया। क्या दिया? बाबर हीरा नाम। काफी बार पूछा जाता है, याद रखिएगा। उसके बाद ये सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह आया, ठीक है। अब देखिए जैसे जैसे आता जा रहा है वैसे वैसे सल्तनत खत्म होती चली गई, ठीक है। अब जब ये हुमायूं के पास आया, फिर ये शाहजहां के पास आया, शाहजहां के बाद से फिर ये पूरी तरीके से जो है खत्म हो गई, सल्तनत ही खत्म हो गई, क्योंकि सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह का आक्रमण हो गया तो दिल्ली सल्तनत एक तरीके से पूरी तरीके से खत्म हो गई। नादिर शाह भी जैसे इसको लेकर गया ना, इसको और किसको, तख्ते दाऊ यानी कि मयूर सिंहासन को लेकर गया, तो उसके पास ये कोहिनूर हीरा भी था। कोहिनूर हीरा जैसे लेकर गया, कुछ ही क्षणों के बाद यानी कि कुछ ही सालों के बाद उसकी भी मृत्यु हो गई थी। क्लियर है। उसके बाद जो है ये कहाँ गया, उसके बाद ये नादिर शाह की हत्या हो गई, मतलब उसकी हत्या कर दी गई थी। उसके बाद कोहिनूर हीरा जो है अफगानिस्तान शाह अहमद शाह अहमद शाह दुरानी के पास चला गया। उसके बाद उसकी मौत भी हो गई। फिर वंशज शाह शुजा दुरानी के पास पहुंच गया। उसके बाद ये ऐसे दौड़ता दौड़ता रहा। उसके बाद देखिए, उसके बाद क्या होता है, सन साल अट्ठारह में, कब, साल अट्ठारह में जो है, याद रखिएगा, साल अट्ठारह में, ठीक है, अट्ठारह सौ माफ कीजिएगा अठारह सौ बावन में, बयासी में नहीं, अठारह सौ बावन में महारानी विक्टोरिया को कोहिनूर हीरे की चमक कुछ कम लगी थी, ठीक है। उन्होंने क्या करा, इसको तराशा और ये अट्ठारह अट्ठारह एक सौ छियासी पॉइंट सोलह कैरेट का था, लेकिन जब इसको घटा दिया गया यानी कि इसकी मतलब इसको तराशा गया तो ये एक सौ पाँच, कितना, एक सौ पाँच पॉइंट सिक्स जीरो टू कैरेट का हो गया था। क्लियर है। लेकिन महारानी विक्टोरिया ने जब उनको इस कहानी का पता चला कि भैया कुछ ऐसी कहानी है और उन्होंने इतिहास को छाटा, ठीक है, तो उन्होंने देखा कि ये जो कहानी है वो सत्य है और उन्होंने ये ये बोल दिया कि ये जो है आ, इसको केवल सदैव महिला ही पहनेंगी, ठीक है, यदि कोई पुरुष ब्रिटिश का राजा बनता है तो भी उसी की उसी की जो पत्नी होगी वही इसे पहनेगी। तो ये कहा गया था विक्टोरिया के। तो कुछ इस तरीके से कहानी थी किसकी, प्रसिद्ध कोहिनूर हीरे की। I hope आप समझ गए होंगे। अकबर के समय बनी पहली महत्वपूर्ण इमारत कौन सी थी? तो ये हुमायूं का मकबरा जो था ये सबसे महत्वपूर्ण इमारत थी। भारत में शून्य आधारित बजट सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था बताइए? तो ये किसने प्रस्तुत किया था? तो ये जो प्रस्तुत किया था वो क्या था, राजीव गांधी ने। राजीव गांधी जो था इन्हों के द्वारा ये प्रथम जो है किया गया था। भारत में पहला इस्लामिक बैंक कहाँ स्थापित हुआ था? भारत में पहला जो इस्लामिक बैंक था ये कहाँ स्थापित हुआ? तो ये कोची के अंदर स्थापित हुआ था। कहाँ पर? कोची में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारों की बैटरी में किस एसिड का इस्तेमाल होता है? तो कारों की बैटरी में जो है सल्फ्यूरिक, किसका? सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल होता है। सल्फ्यूरिक एसिड से देखिए ये पूछा जाता है, इसका काफी बार जो इसको गंध कामल, गंध कामल के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा गंध कामल, ठीक है। और काफ़ी मतलब गंध कामल, ठीक है, इसको बोला जाता है और इसका सूत्र पूछा जाता है। बाकी चीज़ में देखो इतना नहीं पूछा जाता है, लेकिन इसका सूत्र पूछा जाता है। इसका सूत्र क्या है? इसका सूत्र है एच टू एस ओ फोर, ठीक है, एच टू एस ओ फोर जो है इसका सूत्र है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट से पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दही में खट्टापन होने का क्या कारण होता है बताइए? दही में खट्टापन होने का क्या कारण होता है? तो दही में जो लैक्टिक एसिड होता है ना, उससे दही का खट्टापन होता है, ठीक है, लैक्टिक एसिड जो होता है उससे होता है, क्योंकि लैक्टिक एसिड ही जो होता है वो दूध प्रोटीन से प्रतिक्रिया कर इसे दही में बदल देता है, ठीक है, और इसी के द्वारा जो है इसमें हो जाता है। इसका भी सूत्र पूछा जाता है, लैक्टिक एसिड जो होता है ना, इसका भी सूत्र पूछा जाता है, और इसका सूत्र क्या होता है? इसका सूत्र होता है सी थ्री, क्लियर है, एच सिक्स जीरो, माफ कीजिएगा ओ है, ओ थ्री, ठीक है, six three H six O जो होता है थ्री इसका सूत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसार में सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा कौन सा है? तो संसार में बताइए भैया सबसे तेज कौन सा पौधा बढ़ता है? तो बांस का जो होता है, बाम्बो जो होता है, बाम्बो, ठीक है, वो सबसे तेज बढ़ता है, ठीक है। और कष्टीय पौधा पूछा जाता है काफी बार, कष्टीय पौधा मतलब पृथ्वी पर सबसे कष्टीय पौधे कौन कौन से हैं जो कि सबसे तेज बढ़ने वाले हैं? तो गेहूं, मक्का, जौ, धान, ये सारे कष्टीय पौधे हैं जो कि सबसे तेज बढ़ते हैं। हिंदू हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा किसने दिया था? बताइए, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा ये किसके द्वारा दिया गया था? तो ये दिया गया था भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा। किसके द्वारा? भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा ये नारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया गया था? बताइए, प्रथम पर्यावरण दिवस जो है ये कब मनाया गया था? तो ये जो मनाया गया था वो 1972 में मनाया गया था। डेट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, 1972 के अंदर ही प्रथम विश्व पर्यावरण दिवस को मनाया गया था। केंद्रीय पर्यावरण अभ्यंतरण संस्थान कहां पर स्थित है? तो where the central the where is the central environment engineering institute located? तो बताइए कहां पर है ये? तो ये जो है वो नागपुर में स्थित है। कहां पर? नागपुर में स्थित है केंद्रीय पर्यावरण अभियंत्रण संस्थान, ठीक है। और यही पूछा जाता है, काफी बार एग्जाम में क्वेश्चन देखा गया है। तो ये है आज की 25 महत्वपूर्ण प्रश्न की करंट अफेयर की, आज की 25 महत्वपूर्ण प्रश्न की वीडियो। आपको वीडियो कैसी लगी है प्लीज कमेंट बॉक्स में बताएगा जरूर। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आपने इन 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों में कितना स्कोर किया है, स्कोर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा जरूर, ठीक है। और आप कमेंट करते हैं, स्कोर बताते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है कि आप इतने क्वेश्चनों को सही करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। तो आप स्कोर जरूर बताते रहिएगा अपना, और वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा गाइस, क्योंकि जब आप पूरा वॉच करेंगे, क्योंकि मैं आपको हर क्वेश्चन को डिटेल समझाता हूँ, डिटेल से समझने के लिए आपको वीडियो को वॉच पूरा करना पड़ेगा। तो इसलिए वीडियो को पूरा वॉच करें, शेयर और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day, thank you for watching guys.